जिला अस्पताल में 45 साल के उपर की वेक्तियों को कोवीड का टीका करंड किया गया जिसके संबंद में सियमो डॉक्टर सुधाकर प्रशाद पांडी ने बताया कि जनपद में 45 साल के उपर की वेक्तियों को 105 के इंद्रों पर टीका लगाया जा रहा है जिसके तहर जिला अस साल से उपर की वैक्तियों का जो किसी बीमारी से गरशित हैं उनका टीका करण किया जा रहा है उन्होंने बताए कि गुरुवार तक 1,36,000 लोगों का जन्पत में टीका करण किया जा चुका है वही टीका करण कराए वैक्तियों से बात करने पर उन्होंने बताए कि टीका लग पाद पांडिय ने कहा कोई देडवादा कार्ड ने लिए गया है क्या बेचे को है हम उनको ने कर रहे हैं हम कोड़ में काम करते हैं जबाने को अगेर प्रेस होता है कुमाई कुछी लगा दिया कुछी कार्ड बनाया रखें क्या अधरा रखें जबादा वे सब्सक्ता रखें जबादा बशेवाद दो पांड़ियो जबादा आपको हम हम उपात चंति यह बादा आपको आप रामायन सिंह की अच्छा लग रहा है कोई दिक्कत नहीं है सब लोग इसको लगवाला है जैसे जल से जल हो सके इसको लगवाला है सब लोग समय आने पर अपना लगवाला है उर्मिला से अच्छा लगा सब लोग लगवाला समय आने पर लगवाला के लागने के बाद कोई समयस्या कोई समय साने पबलिक के कुछ क्याना चाहिए अपना नॉमबर आज लगवाए और क्या प्रकाश झाल ट्रीग लग रहा है कोई समय समय आ भी नहीं है पब्लिक को यही कहेंगे कि आकर बैक्सिन का ठीका लगवा में वो शुरच्छा के लिए अच्छा चीज है और गया है आज कोबिड टीका करन जो है हमारे 105 सिंटरों बचला है हमारे जिलाज पताल मेला पुरुष बियारडी मेटिकल कालिज हमारे सारे पीएसी जो है और हमारे अर्बन पीएसी है और हमारे करीब 35 प्राइबेट हास्पिटल्स वो भी वैक्सिनेशन कर रहे है जनता को वैक्सिनेशन करना हमारा हमारी जिम्यदारी है और समय जैसे ही बुलाया जा रहा है जैसा सरकाथ स्वासना देश होता है कि अभी एक तारीक से हम 45 साल से उपर के लोगों को वैक्सिनेशन करेंगे अभी तक क्या था कि 45 साल के उपर और 65 साल से नीची लोगों को जो बिमार है उनी को किया जा रहा था तो अब एक तारीक से यह कह दिया गया है कि सासन ने कहा है कि अब 45 साल के उपर जितने लोग है उन सब को वैक्सिनेट कर दिया जाए अभी हम कल तक हम एक लाग 36 जार लोगों को वैक्सिनेट कर चुके हैं